हेलो दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल में फिर एक बार स्वागत है। तो आज की इस वीडियो में मैं अनबॉक्सिंग और रिव्यू करूंगा Samsung Galaxy F62 mobile का। मैंने Samsung Galaxy F62 के ऊपर एक शॉर्ट्स वीडियो भी बनाया है जिसमें बेसिक जानकारी दी गई है, पर आज के इस वीडियो में Galaxy F62 के बारे में पूरी जानकारी दी जाएगी, पूरे डिटेल्स में दी जाएगी, क्योंकि बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो Galaxy F62 में यूनिक है और इस प्राइस रेंज में आने वाले दूसरे किसी भी mobile में इस तरह के यूनिक फीचर्स नहीं है। mobile की सारी डिटेल्स इस वीडियो के अंदर बताऊंगा, पर अगर आप इस चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करना, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करना और शेयर भी ज़रूर करना। अनबॉक्सिंग करने से पहले mobile के ऊपर क्या क्या दिया गया है ये पहले जान लेते हैं हम। इस mobile के साथ आपको एक एडेप्टर, एक केबल, एक इजेक्शन पिन और मैनुअल भी मिल जाता है। इसकी मैन्युफैक्चरिंग डेट है जुलाई 2021 और ये मेड इन India है, तो ये एक अच्छी बात है कि आप मेड इन India का mobile है तो आप ये ख़रीद सकते हैं। यहाँ इसकी प्राइस 29,999 दी गई है, पर अगर आप अमेज़ॉन से या mobile शॉप से ख़रीदोगे तो इसकी प्राइस आपको कम में मिल जाएगी। तो चलिए इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं और देखते हैं इसके अंदर हमें mobile के साथ साथ क्या दिया गया है। सबसे पहले तो ये काफ़ी बड़ा phone है, साइज़ में बहुत ही बड़ा phone है। 6.7 टच स्क्रीन के साथ ये आता है और ये स्क्रीन भी फुल्ली HD है, तो दिखने में भी काफ़ी कूल और अट्रैक्टिव है। साथ ही साथ ये स्लाइटली हेवी भी है। इसके पीछे भी एक रीज़न है, वो भी मैं बताऊंगा। पर सबसे पहले mobile के साथ साथ हमें बॉक्स के अंदर दूसरे भी कुछ चीज़ें दी गई है, वो सबसे पहले देख लेते हैं। बॉक्स के अंदर आपको मिल जाता है warranty card, manuals, quick start guide और बाकी के और भी चीज़ें। इसके साथ आपको मिल जाता है सिम कार्ड टूल जो कि इसके ऊपर ही लगा हुआ है। mobile के ऊपर आपको एक साल की वारंटी मिल जाती है। अगर आप ये अमेज़ॉन या फ्लिपकार्ट से परचेस कर रहे हो तो आपको सेवन डेज रिप्लेसमेंट और फ्री डिलीवरी भी मिल जाएगी। इसके साथ ही आपको मिलता है सुपर फास्ट चार्जिंग अडेप्टर जो कि है 25 वॉट का। दूसरे mobile में कभी-कभी आपको 15 वॉट को भी चार्जर मिल जाते हैं, इसमें ऐसा नहीं है। और एक ख़ास बात है इसकी कि ये भी मेड इन India है, दूसरे अडेप्टर की तरह ये मेड इन चाइना नहीं है। अडेप्टर के साथ आपको मिल जाता है USB type C cable जो कि इसके साथ ही आता है। इस केबल की भी क्वालिटी बहुत ही अच्छी है और ये जल्दी ख़राब नहीं होगा। इसके साथ आपको mobile phone कवर या केस नहीं मिलता है। ऑल राइट, तो अब हम चलते हैं सीधा mobile की तरफ, देखते हैं mobile कैसा दिख रहा है। Samsung Galaxy F62 mobile आपको तीन कलर में अवेलेबल है, ग्रे, ब्लू और ग्रीन कलर में। This one is laser blue colour, दोस्तों, अगर आप mobile पास से देखोगे तो इसके ऊपर आपको स्ट्राइप पैटर्न दिखाई दे रहा होगा। So it's look quite different, quite good. ये अलग डिज़ाइन दे रहा है आपको दूसरे mobile के हिसाब से। mobile के ऊपर की तरफ ब्लू कलर है, नीचे ग्रे कलर है और बीच में स्ट्राइप दिए गए हैं, तो एक अच्छा mobile का डिज़ाइन दिख रहा है। बात करें mobile के वेट की तो इसका वेट 218 ग्राम से लेके 220 ग्राम तक जाता है, तो ये दूसरे mobile के हिसाब से थोड़ा सा ज़्यादा वेट है इसका। इसके पीछे भी एक कारण है क्योंकि इसकी बैटरी है जो कि है seven thousand M A H capacity वाली। तो आप दो दिन भी इसे फुल यूज़ करोगे तो भी आपकी बैटरी वैसी की वैसी रहेगी, ज़्यादा बैटरी ये यूज़ नहीं होगा, तो इसके कारण ये थोड़ा सा हेवी है। दोस्तों, इसके वन you I version three point one है और एंड्रॉयड वर्जन 11 है। Samsung का ये mobile मोटाई में 9.5 एम एम का है। बात करें इन हैंड फील्ड की तो वो भी अच्छा है, हाथ में अच्छे से पकड़ में आता है mobile, स्टर्डी mobile है, पर mobile साइज़ में भी बड़ा है और वेट भी ज़्यादा है, तो अगर आपका हाथ बड़ा होगा तो आपके हाथ में अच्छे से ग्रिप होगा, छोटा हाथ होगा तो थोड़ा अनकंफर्टेबल फील हो सकता है। इसके बैक साइड में एक थोड़ी सी कमी रह गई कि इसके ऊपर स्क्रैचेस पड़ते हैं अगर आप इसके ऊपर कवर नहीं लगाओगे तो। बात करें पोर्ट्स एंड बटन की तो mobile के ऊपर सारे पोर्ट्स और बटन आ जाते हैं और अच्छी क्वालिटी की दी गई है। mobile के नीचे की तरफ आपको स्पीकर साउंड, चार्जर पॉइंट और ईयरफोन पॉइंट भी मिल जाता है। mobile के राइट साइड में आपको वॉइस कम ज़्यादा करने का बटन मिल जाता है, उसके साथ साथ ही साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर मिल जाता है। तो आप इस पर थंब लगा के या फिंगर लगा के इस mobile को अनलॉक कर सकते हैं या इसे क्लिक करके भी अनलॉक कर सकते हैं। mobile के लेफ्ट हैंड साइड में सिम कार्ड ट्रे भी है। इस सिम कार्ड ट्रे में आप एक तरफ एसडी कार्ड डाल सकते हो, दूसरी तरफ दो नैनो सिम कार्ड डाल सकते हो। अब mobile के ऊपर क्या क्या दिया गया है ये तो हमने देख लिया है। अब हम चलते हैं mobile के अंदर, mobile ओपन करके देखते हैं इसके अंदर हमें क्या क्या फीचर्स मिले हैं और कैसा है इसका लुक है mobile का। आगे बढ़ने से पहले मैं ये पूछना चाहूँगा कि अगर आपको ये वीडियो अच्छे लग रहे हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक और शेयर भी ज़रूर करना। ये mobile स्क्रीन डिस्प्ले के मामले में बाकी के mobile से बहुत बड़ा है स्क्रीन में। इसका डिस्प्ले 6.7 इंच का है जो कि फुल्ली एचडी है, जो कि सुपर एमोलेड प्लस डिस्प्ले है। इसका स्क्रीन टू बॉडी रेशो 86% है जो कि अच्छा है। तो दोस्तों, अब बात करते हैं प्रोसेसर और बैटरी की। इसका प्रोसेसर एक्सिनोस 9825 प्रोसेसर है, साथ ही 7000 M A H lithium ion की बैटरी मिल जाती है। तो एक बार आप इसे फुल्ली चार्ज करोगे तो आपका mobile आराम से दो दिन तक चल पाएगा। ये mobile six G B RAM और एट जी बी रैम पे आ जाता है, तो आप सिक्स जी बी रैम लोगे तो आपकी प्राइस, mobile की प्राइस कम हो जाएगी। साथ ही साथ इसकी मेमोरी स्टोरेज कैपेसिटी है वो one twenty eight G B है, तो ये बहुत ज़्यादा है।
Galaxy F62 जो सिक्स जी बी है, इसकी प्राइस अभी लगभग ट्वेंटी फोर थाउजेंड चल रही है, पर मैंने ये ऑफ़र में एटीन थाउजेंड में लिया था। तो आप ये देख लेना कि ऑफ़र कौन सी चल रही है, तो उस टाइम ख़रीद लेना। वैसे RAM type L P D D R four X है, स्टोरेज टाइप है U F S two point one. इसमें हर एक फीचर्स लेटेस्ट और अपडेटेड है। एक तो एंड्रॉयड इलेवन है, उसके साथ साथ ही वन you I version इसका थ्री पॉइंट वन है जो कि फुल्ली अपडेटेड है। साथ ही आपका एंड्रॉयड सिक्योरिटी भी मिल जाती है। तो ओ एस के मामले में एवरीथिंग इज़ लेटेस्ट और updated, which is really really good. बाकी के चैनल के जो अनबॉक्सिंग वीडियोज़ है उसमें एक बात नहीं की जाती, जो कि mobile के प्राइवेसी के बारे में। जो महंगे और कॉस्टली mobile होते हैं उसमें तो आपके प्राइवेसी का ख्याल रखा जाता है, पर इस mobile में भी आपके mobile के प्राइवेसी का ख्याल रखा गया है। इसके नॉक्स वर्जन है three point seven, Knox A P I level है थर्टी थ्री, तो एक अच्छी बात है। दोस्तों mobile के साथ सभी सेंसर्स आते हैं। साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर है, फेस रिकॉग्निशन सेंसर है, फिंगरप्रिंट्स और एन एफ सी भी है। गैलेक्सी F62 के बारे में एक और बात कहना चाहता हूँ कि इसके साथ आपको प्री इंस्टॉल कुछ ऐप भी आ जाते हैं जो कि ज़्यादातर आपके यूज़ के नहीं होते। आप अगर इसे अनइंस्टॉल करना चाहते हो तो आप अनइंस्टॉल भी कर सकते हो। डिस्प्ले के बारे में एक और बात बताना भूल गया कि ये fully H D plus display है और ये गोरिल्ला ग्लास के साथ आता है। अगर आप गेमर हो या गेम खेलना पसंद करते हो mobile पे तो ये mobile आपके लिए सबसे बेस्ट रहेगा। mobile में powerful Mali G seven six G P U दिया जाता है जो कि गेम बूस्टर भी इंक्लूड होता है। तो आप गेम बूस्टर का यूज़ करके या आसानी से गेम्स खेल सकते हैं और आपके mobile भी ज़्यादा गर्म नहीं हो पाएगा। सुपर एमोलेड प्लस डिस्प्ले है इसका, तो आप इस पर मल्टीमीडिया बहुत ही अच्छे हाई क्वालिटी में देख सकते हैं। इस पर जो वीडियो चलते हैं ये आप फोर के में भी देख सकते हैं। दोस्तों अब बात करते हैं mobile के कैमरा की। पीछे की तरफ आपको 64 मेगापिक्सल का सोनी का आई मैक्स 682 वाला कैमरा मिल जाता है। उसके साथ ही आपको 12 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड और 5 मेगापिक्सल का मैक्रो और 5 मेगापिक्सल का डेप्थ भी मिल जाता है। और आगे की तरफ आपको फ्रंट कैमरा में 32 मेगापिक्सल का कैमरा मिल जाता है। फ्रंट और बैक दोनों भी कैमरास बहुत ही तगड़े हैं, बहुत ही अच्छी क्वालिटी के आपको दिए गए हैं। मैंने कुछ फ़ोटो भी निकाले जो कि मैंने इस वीडियो में दिखाई दे रहे होंगे आपको। और सच बात बोलूँ तो इससे जो फ़ोटो निकाले गए हैं ये किसी प्रोफेशनल कैमरा के जैसे ही लग रहे हैं। कैमरा के साथ ही कैमरा ऐप और उसके जो फीचर्स है उसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। वीडियोस में आपको super steady mode, pro mode, panorama mode, slow motion, super slow motion, pro videos, portrait videos, ऐसे ढेर सारे आपको फीचर्स और ऑप्शन दिए गए हैं। साथ ही में जो वीडियो शूट होते हैं इसमें ये अल्ट्रा एच डी फुल एचडी और एचडी में शूट होते हैं। तो ओवरऑल वीडियोज़ और जो फ़ोटो होते हैं कैमरा से निकालते हैं, ये दोनों भी हाई क्वालिटी में इसमें मिल जाते हैं। बात करें इसके कनेक्टिविटी की तो ये 5G नहीं है, ये 4G आता है, डुअल 4G आता है। इसके साथ आपको वाईफाई कॉलिंग भी दी जाती है, ब्लूटूथ 5.0 है, डुअल बैंड वाईफाई भी दिया जाता है और साथ ही साथ एनएफसी भी है। ओवरऑल इस mobile के इम्प्रेशन के बारे में बात करें तो ये एक बड़ा mobile है, बड़ी स्क्रीन वाला, बड़ी डिस्प्ले वाला, सेवन थाउजेंड एम एच बैटरी वाला ये phone है। mobile 5G होता तो और अच्छा होता, पर ये ओवरऑल एक अच्छा प्रोडक्ट है। स्पेशली जो इसका प्राइस रेंज है अठारह हज़ार से लेके चौबीस हज़ार तक, तो इस प्राइस रेंज में आपको इतने सारे फीचर्स वाला, इतने सारे हाई क्वालिटीज़ का phone आपको नहीं मिल पाएगा। And I think performance, display, battery और कैमरा, ये तीन इसके मेन इंपॉर्टेंट हाईलाइट्स है। तो ये मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप ये ज़रूर ख़रीदें। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करना। चैनल पे दूसरे भी बहुत सारे ऐसे अच्छे अच्छे वीडियोज़ हैं, वो भी देख लेना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।